gautamonlinestudy YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। science का मॉडल पेपर सेट 60 क्वेश्चंस का हम पार्ट 5 लेके आ चुके हैं आप, आप सभी के लिए। इसमें आपके दिया गया है लाइव क्लास, पर यह हमारी लाइव क्लास नहीं है, आपको ऑफलाइन वीडियो प्रोवाइड किया जा रहा है। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आपको हम बता दें MPPariksha SafaltaKiApp के बारे में, जहां आपके लिए शिक्षक वर्ग 2, M P S I, M P constable, RRB junior engineer सभी की टेस्ट सीरीज उपलब्ध है। तो MPPariksha SafaltaKiApp डाउनलोड करके आप परचेस कर सकते हैं GAUFGOV40 कूपन कोड यूज़ करके, और 40% का डिस्काउंट आप ले सकते हैं और शेयर कर सकते हैं अपने सिर्फ फ्रेंड्स को भी, उनको भी इसका लाभ बराबर मिलेगा। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चंस की। सबसे पहले हम फिजिक्स के क्वेश्चंस करेंगे 20, उसके बाद केमिस्ट्री, उसके बाद बायो। ठीक है, 60 क्वेश्चंस टोटल करने वाले हैं। ठीक है, क्या है 81, बैरोमीटर पठन में अचानक गिरावट हो जाने से निम्न में से कौन सी एक मौसम दशा इंगित होती है? कौन सी होती है आपके 81, जब आपका अचानक गिरावट हो जाने से। तो देखिए, बैरोमीटर पठन में अचानक गिरावट होने हो जाने से आपकी जो मौसम दशा इंगित होती है वह है आपके तूफानी मौसम। तूफानी मौसम होता है आपके, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा 81 का। नेक्स्ट है 82, क्या है, कड़े जाड़े में झील की सतह हिमशीतित हो जाती है किंतु इसके तल में जल द्रव अवस्था में बना रहता है, यह किस कारण से होता है? बर्फ ऊष्मा की कुचालक है, झील की सतह और वायु का तापमान 100 होने के कारण ऊष्मा की कोई हानि नहीं होती है, जल की सघनता 4 डिग्री सेल्सियस पर अधिकतम होती है। यह इस संदर्भ में उपयुक्त ए, बी तथा सी कथनों में से कोई भी सही नहीं है। क्या हो जाएगा इसका आंसर आपके 82, 82 का जो आपके आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए में जाएंगे आप सभी, ऑप्शन ए। ठीक है, ऑप्शन ए बर्फ ऊष्मा की कुचालक है, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा 82 का। नेक्स्ट है आपका 83, शीतकाल में जब झील के ऊपरी सतह का पानी बर्फ में बदल जाता है तो फिर भी जलीय जंतु जीवित रहते हैं, क्यों? वे बर्फ में सांस ले सकते हैं या उनके अंदर काफ़ी मात्रा में ऑक्सीजन संचित रहती है, या उनके शरीर की बनावट इस प्रकार की है कि वे ऑक्सीजन के बिना भी रह सकते हैं, या पानी का घनत्व 4 डिग्री सेल्सियस पर सबसे अधिक होता है जिससे बर्फ़ की ऊपरी सतह के नीचे भी पानी रहता है। बिल्कुल, इसका अगर आप आंसर करेंगे तो कौन सा हो जाएगा आपके 83। 83 का जो बिल्कुल आपका आंसर राइट है ऑप्शन डी होगा। ठीक है, ऑप्शन डी, जिन्होंने डी किया है बहुत अच्छे, आप सभी का डी राइट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका 85, बर्फ जमी झील के अंदर मछलियां जीवित रहती हैं क्योंकि, क्यों जीवित रहती हैं? क्योंकि झील की तली पर जल नहीं जम पाता है। ठीक है, इसलिए जीवित रहती हैं। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा 84 का ऑप्शन सी। फिर देखिए नेक्स्ट है आपका 85, क्या क्वेश्चन, वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा। क्या अपरिवर्तित रहता है आपके वस्तु की मात्रा बदलने पर? आयतन, भार, द्रव्यमान, घनत्व। क्या हो जाएगा इसका आंसर? बिल्कुल बहुत अच्छे, ऑप्शन डी पे अगर आप जा रहे हैं घनत्व, घनत्व। ठीक है, ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है एट्टी सिक्स, थोड़ा एट्टी सिक्स क्वेश्चन है, थोड़ा सा डरल है क्वेश्चन। क्या है, किस ताप पर पानी का घनत्व अधिकतम होता है? किस ताप पर होता है आपके पानी का घनत्व अधिकतम?
बिल्कुल जैसा कि आप देख रहे हैं four degree Celsius, four degree Celsius और ऑप्शन फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन फर्स्ट। फिर देखिए नेक्स्ट है आपका 87, लोहे की कील पारे पर क्यों तैरती है जबकि वह पानी में डूब जाती है? ऐसा क्यों होता है कि पारे पर तैरती रहती है और पानी में डूब जाती है, ऐसा क्यों होता है? बिल्कुल ऐसा इसलिए होता है क्योंकि लोहे का घनत्व पानी से अधिक होता है तथा पारे से कम होता है, इसलिए आपका ऐसा होता है कि लोहे की कील पारे पर तैरती है और पानी में डूब जाती है, ठीक है। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है एट्टी एट, क्या है क्वेश्चन एट्टी एट? एक सुई पानी में डूब जाती है जबकि लोहे से बना जहाज पानी पर तैरता है, क्यों? सुई अगर हम पानी में डालें तो डूब जाएगी जबकि लोहे से ही बना पदा जो आपका जहाज जहाज होता है पानी पर तैरता है, ऐसा क्यों होता है? तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि सुई का अपेक्षित घनत्व उसके द्वारा घटाए हुए पानी की अपेक्षित घनत्व से अधिक होता है, इसलिए ऐसा होता है, ठीक है। तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन 88 का। नेक्स्ट है आपका 89, लोहे की सुई पानी की सतह पर किस कारण से तैरती है? किस कारण से तैरती है? पानी के उत्प्लावन के कारण, पृष्ठ तनाव के कारण, श्यानता के कारण या गुरुत्वाकर्षणीय गुरुत्वाकर्षणीय बल के कारण। किसके कारण लोहे की सुई पानी की सतह पर तैरती है? 89 किसके कारण? बिल्कुल पृष्ठ तनाव के कारण, ठीक है, पृष्ठ तनाव के कारण। तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा 89 का। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन 90, क्या है जब कुएँ से पानी की बाल्टी को ऊपर खींचते हैं तो हमें महसूस होता है कि बाल्टी क्या पानी की सतह से ऊपर भारी हो गई या पानी की सतह से ऊपर हल्की हो गई या पानी से बाहर आकर स्थिरता खो बैठी या पानी से बाहर आकर उसके द्रव्यमान में वृद्धि हुई? क्या हो जाएगा इसका आंसर क्वेश्चन 90 का? बिल्कुल सही, जितने लोग आप सभी देख रहे हैं आंसर जरूर करें आप सभी और टोटल मार्क्स आप सभी को लास्ट में जरूर बताना है। तो 90 का आपके राइट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट होगा, पानी की सतह से ऊपर भारी हो गई है, ठीक है। फिर देखिए नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन 90, क्वेश्चन 90 है, ठीक है, ये आपका हो चुका है, ठीक है। हम देखते हैं 91, बादलों के वायुमंडल में तैरने का कारण उनका है, क्या है? बादलों के वायुमंडल में तैरने का कारण क्या है उनका? ताप, वेग, दाब, घनत्व, क्या कारण है कि बादलों के वायुमंडल में तैरने का? 91 बिल्कुल घनत्व ही है आपका कारण, ठीक है, बादलों के वायुमंडल में तैरने का। नेक्स्ट है आपका, समुद्र में प्लवन करते हुए आइसबर्ग का कितना भाग समुद्र की सतह से ऊपर होता है? कितना भाग होता है आपके समुद्र की सतह से ऊपर? 92 बिल्कुल one by nine, one by nine आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। 93 है आपका, पानी के एक ग्लास में एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, जब बर्फ पिघलती है तो पानी के स्तर पर क्या प्रभाव होगा? वह बढ़ेगा, कम होगा, उतना ही रहेगा, या पहले बढ़ेगा फिर कम होगा? क्या हो जाएगा आपके 93 का?
बिल्कुल 93 का आपके ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, उतना ही रहेगा 93 का ऑप्शन सी। नेक्स्ट है आपका 94। जितने क्वेश्चंस कराए जा रहे हैं बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस हैं और पहले के एग्जाम में आपके आए हुए क्वेश्चन है, ठीक है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं ये, पहले एग्जाम में पूछे गए हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट है, आपके आने वाले एग्जाम में जरूर आ सकते हैं, ठीक है। पानी के 4 डिग्री से जो आपके पर शरीर तैरता है, यदि तापमान 100 डिग्री से हो जाए तो क्या होगा? 94 क्या होगा? शरीर डूब जाएगा, ठीक है, शरीर डूब जाएगा, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका 95 कि समुद्र में नदी की अपेक्षा तैरना आसान होता है, क्यों? नदी की अपेक्षा तैरना आसान क्यों होता है समुद्र में? समुद्री जल नमकीन होता है, गहरा होता है, भारी होता है या हल्का होता है? क्या हो जाएगा इसका? बिल्कुल समुद्री जल जो होता है आपके 95 का ऑप्शन ए नमकीन होता है, ठीक है, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा 95 का। नेक्स्ट है आपका 96, जब कोई जहाज नदी में सागर में घुसता है तो वह कुछ ऊपर उठता है, वह कुछ नीचे जाता है या उसी तल पर रहता है, ये वह वह समुद्र की तली में डूब जाता है। क्या होता है जब कोई जहाज नदी से सागर में घुसता है तो क्या होता है? वह कुछ ऊपर उठता है, ठीक है, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। 97 है, प्रकाश विकिरणों की प्रकृति होती है, किसके समान होती है? तरंग के, कण के या दोनों के, या तरंग एवं कण किसी के समान नहीं होती। क्या हो जाएगा इसका? प्रकाश विकिरणों की जो आपकी प्रकृति होती है वह आपके तरंग एवं कण दोनों के समान होती है, बिल्कुल, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। प्रकाश की गति है, क्या है आपके प्रकाश की गति? 98, प्रकाश की गति क्या है? प्रकाश की गति three into ten to power eight metre per second है, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा 98 का। नेक्स्ट है 99, प्रकाश की गति किसके बीच से जाते हुए न्यूनतम होगी? कांच, निर्वात, जल, वायु। किसके बीच से जाते हुए आपके प्रकाश की गति जो होगी न्यूनतम होगी? 99, कांच से, कांच से जाते हुए न्यूनतम होगी, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा 99 का, ठीक है। और ये हमारा फिजिक्स का लास्ट क्वेश्चन है, क्योंकि हमने 20 क्वेश्चंस कर लिया है। सूर्य के प्रकाश को धरती की सतह पर पहुंचने में लगभग समय लगता है, कितना लगता है आपके? बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है क्वेश्चन, कितना लगता है? 8.5 मिनट, ठीक है, 8.5 मिनट, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका 81, और अब हम शुरुआत करते हैं केमिस्ट्री के, और आप सभी आंसर करिए बिल्कुल केमिस्ट्री के, ठीक है। क्या है धब्बा रहित लोहा बनाने में लोहे के साथ प्रयुक्त होने वाली महत्वपूर्ण धातु, लोहे के साथ प्रयुक्त होने वाली महत्वपूर्ण धातु कौन सी है आपकी? एल्युमिनियम, क्रोमियम, टिन, कार्बन, कौन सी है? बिल्कुल इसका जो आपकी राइट आंसर हो जाएगा option B chromium, option B आपका राइट आंसर हो जाएगा 81 का, ठीक है। नेक्स्ट है आपका 82, स्टेनलेस स्टील मिश्र धातु है, किसकी, किसकी मिश्र धातु है आपके स्टेनलेस स्टील? 82, किसकी है? बिल्कुल लोहा, क्रोमियम, मैग्नीज एवं कार्बन, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। 82 का ऑप्शन सी। नेक्स्ट है आपका 83, स्टेनलेस स्टील बनाने के लिए लोहे में क्या मिलाया जाता है आपके? निकिल और तांबा, जिंक और टिन, निकिल और टिन या क्रोमियम और निकिल। क्या मिलाया जाता है स्टेनलेस स्टील बनाने के लिए लोहे में? तो क्या मिलाया जाता है आपके? क्रोमियम और निकिल, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, 83 का ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका 84, स्टील में कितना कार्बन होता है? कितना होता है? 0.12%। ठीक है, 0.1 से 2% आपका स्टील में कार्बन होता है, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा 84 का। नेक्स्ट है, जंग लगने पर लोहे का भार क्या होता है? बढ़ता है, घटता है, वही रहता है, अनिश्चित होता है। क्या होता है आपके जंग लगने पर लोहे का भार बढ़ता है। ठीक है, जंग लगने पर लोहे का भार बढ़ता है, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन ए। 85। नेक्स्ट है आपका 86, निम्नलिखित में से किसमें कार्बन नहीं है आपके? हीरा, ग्रेफाइट, कोयला, उपरोक्त में से कोई नहीं। किसमें कार्बन नहीं है आपके? 86, तो किसमें कार्बन नहीं है? आपका ऑप्शन डी होगा, बिल्कुल किसी में भी नहीं है। ठीक है, ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है आपका 87, किसमें कार्बन मिलता है आपके? लिग्नाइट, टिन, चांदी, लोहा, किसमें मिलता है आपके? 87 लिग्नाइट, लिग्नाइट, ठीक है, कार्बन मिलता है लिग्नाइट। नेक्स्ट है आपका 88, कोयले में, कोयले के निम्न प्रकारों में से किस एक में शेष प्रकारों की अपेक्षा अधिक प्रतिशत कार्बन अंश होता है? किसमें? बिटुमिनस, लिग्नाइट, एंथ्रासाइट, पीट, ये सभी कोयले के टाइप्स हैं। ठीक है, अब कौन सा ज़्यादा, किसके, किस एक में शेष प्रकार की अपेक्षा अधिक प्रतिशत में कार्बन अंश मिलता है, आपको ये बताना है। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। 88 जो आपके एंथ्रासाइट, एंथ्रासाइट में ज़्यादा मात्रा में आपके कार्बन अंश होता है। ठीक है, एंथ्रासाइट। नेक्स्ट है 89, निम्नलिखित में से कौन सा रवा क्रिस्टल नहीं है आपके? हीरा, क्वार्ट्ज, गंधक, ग्रेफाइट, कौन सा आपके क्रिस्टल नहीं है? अगर हम बात करें तो क्रिस्टल कौन सा नहीं? गंधक, गंधक जो है आपका क्रिस्टल नहीं है। ठीक है, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 90, पेंसिल का लेड है ग्रेफाइट, चारकोल, लैंप ब्लैक या कोयला, कौन सा है आपके पेंसिल का लेड? पेंसिल का लेड कौन सा है? 90, बिल्कुल ग्रेफाइट है आपका पेंसिल का लेड, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन 90 का। ठीक है, 91 की ओर हम चलते हैं और लेड पेंसिल में होता है, क्या होता है लेड पेंसिल में? सीसा, सीसे का ऑक्साइड, ग्रेफाइट या सीसे का सल्फाइड, क्या होता है आपके लेड पेंसिल में?
लेड पेंसिल का एक होती है ग्रेफाइट, तो ग्रेफाइट ही होगा, ठीक है, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 92, भारी मशीनों के उपयोग के लिए स्नेहक कौन सा है आपके? बॉक्साइट, फास्फोरस, ग्रेफाइट या सिलिकॉन, कौन सा आपके स्नेहक है भारी मशीनों के उपयोग के लिए? 92 बिल्कुल ग्रेफाइट होगा, ठीक है, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा 92 का। फिर देखिए नेक्स्ट है आपका 93, निम्न में से किसे शुष्क बर्फ कहते हैं आपके? निर्जलित बर्फ, पहाड़ों पर पड़ी बर्फ, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड या ठोस कार्बन मोनोऑक्साइड, किसे शुष्क बर्फ कहते हैं आपके? 93 किसे? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। नेक्स्ट है आपका 94, रासायनिक रूप में सूखी बर्फ है, कौन सी है आपके रासायनिक रूप में सूखी बर्फ? 94 कौन सी है? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, ऑप्शन डी रासायनिक रूप में सूखी बर्फ। नेक्स्ट है 95, निम्नलिखित अधातुओं में से कौन सा एक विद्युत का मंद चालक नहीं है? सल्फर, सेलेनियम, ब्रोमीन, फास्फोरस, कौन सा एक विद्युत का मंद चालक नहीं है? 95 तो कौन सा नहीं है? ऑप्शन बी सेलेनियम, ठीक है, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका 96, अच्छा क्वेश्चन है, टेफ्लॉन क्या है? फ्लोरोकार्बन, हाइड्रोकार्बन, रोगाणुनाशक या कीटनाशक, क्या है आपका टेफ्लॉन? तो टेफ्लॉन जो है आपका फ्लोरोकार्बन है, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा 96 का। नेक्स्ट है आपका 97, एक तत्व, एक तत्व एक के बातम कक्षा में 4 इलेक्ट्रॉन है, हाइड्रोजन के साथ इसके यौगिक का कौन सा सूत्र होगा आपके? कौन सा सूत्र होगा? बिल्कुल ऑप्शन डी, ठीक है, ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा 97 का। नेक्स्ट है आपका 98, भार के अनुसार पानी जो आपका एच टू ओ में हाइड्रोजन की प्रतिशतता है, कितनी है आपके हाइड्रोजन की प्रतिशतता भार के अनुसार पानी में हाइड्रोजन की कितनी प्रतिशतता में अगर हम बात करें तो 11.11%, 11.11% ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट और लास्ट टू क्वेश्चन आपके केमिस्ट्री से, फिर हम बायो से करेंगे कि हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा आपके? ऑक्सीजन, राख, मिट्टी, पानी, क्या बनता है हाइड्रोजन को जलाने से? क्या बनता है? पानी, ठीक है, पानी बनता है, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा 99 का। और 100 क्वेश्चन है और एक भी समय आपको इसके लिए नहीं लेना चाहिए। भारी जल का रासायनिक फार्मूला क्या है? भारी जल का रासायनिक फार्मूला बिल्कुल D two O, D two O, ठीक है, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा 100 का। अब नेक्स्ट हम चलते हैं बायो की ओर और, आप सभी आंसर करते रहिए।
तो देखते हैं 81 क्वेश्चन क्या है आपका, रेशम का कीड़ा सिल्क वार्म अपने जीवन चक्र के किस चरण में वाणिज्यिक तंतु फाइबर ऑफ कॉमर्स पैदा करता है? किसमें? एग, लार्वा, प्यूपा या इमेगो, किसमें? 81 किसमें करता है? प्यूपा, ठीक है, कोशित। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 82 कुनैन। कुनैन जो मलेरिया के लिए एक प्रमुख औषधि है वह प्राप्त होती है किससे? आवृत बीजी पादप से, बैक्टीरिया से, यीस्ट से, शैवाल से, किससे? 82 आवृत बीजी पादप से, ठीक है, आवृत बीजी पादप से, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा 82 का, ठीक है। नेक्स्ट है आपका 83 कुनैन जो मलेरिया के इलाज में प्रयोग की जाती है सिनकोना पादप के किस भाग से आती है? पत्ती, जड़, छाल, पुष्प, किस भाग से आती है आपके? 83 बिल्कुल छाल से, ठीक है, छाल से आती है, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 84 मलेरिया निदान हेतु आर्टीथर नाम की औषधि प्राप्त होती है किससे? बीजीय पादप से, कवक से, जीवाणु से या काई मांस से, किससे होती है आपकी? 84 बीजीय पादप से, ठीक है, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका 85 निम्न में से किस समूह के जीवों का डूबने से हुई मृत्यु का पता लगाने में महत्व है? लाइकन, प्रोटोजोआ, साइनो जीवाणु, डायटम, किसमें, किस समूह के जीवों का डूबने से हुई मृत्यु का पता लगाने में महत्व है? डायटम, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा 85 का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सहतूत का फल है, क्या है? सोरोसिस, साइकोनस, समाग या नट, क्या है आपके सहतूत का फल? 86 क्या है? सोरोसिस, ठीक है, सोरोसिस है, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा 86 का। नेक्स्ट है आपका 87 निम्न रेशों में से कौन पौधे के तने का उत्पाद नहीं है आपके? सन, पटसन, जूट, कपास, कौन पौधे के तने का उत्पाद नहीं है? 87 बिल्कुल कौन सा नहीं है? 87 का जो आपके राइट आंसर हो जाएगा कपास, ठीक है, ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 88 लेग हीमोग्लोबिन पाई जाती है किसमें? मानव रुधिर में, खरगोश रुधिर में, लेग्यूम मूल ग्रंथियों में या मुर्गे के रुधिर में, किसमें आपके लेग हीमोग्लोबिन पाई जाती है? 88 किसमें पाई जाती है? लेग्यूम मूल ग्रंथियों में, ठीक है, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा 88 का। नेक्स्ट आपका 89 निम्नलिखित में से कौन सा मानव निर्मित धान्य है जो प्रकृति में नहीं पाया जाता है? आपका बौना गेहूं, संकर मक्का या ट्रिटिकेल या सोयाबीन, कौन सा आपके मानव निर्मित धान्य है जो प्रकृति में नहीं पाया जाता है? 89 बिल्कुल सभी लोग आंसर करें। और 89 का जो आपके राइट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, ठीक है, ट्रिटिकेल, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा 89 का। क्वेश्चन 90 सूक्ष्म जीवाणु बैक्टीरिया को देखा जा सकता है खाली आंख द्वारा, कंपाउंड खुर्दबीन द्वारा या आपके हैंड हैंड लेंस द्वारा या इलेक्ट्रॉन खुर्दबीन द्वारा, किसके द्वारा आपके?
जीवाणु, जो सूक्ष्म जीवाणु बैक्टीरिया को देखा जा सकता है। तो बिल्कुल 90 का जो आपके कंपाउंड खुर्दबीन द्वारा, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, 90 का। नेक्स्ट है आपका 91, शुष्क जलवायु के भली भांति अनुकूलित पेड़ पौधों को कहते हैं। क्या कहते हैं आपके शुष्क जलवायु के भली भांति अनुकूलित पेड़ पौधों को? 91 अधिपादप, मरुद्भिद, जलोदभिद या मध्यपादप? बिल्कुल मरुद्भिद। मरुद्भिद अगर आप कर रहे हैं तो राइट आंसर है मरुद्भिद पेड़ पौधों को कहते हैं, ठीक है। 92 है एपीफाइटस। एपीफाइटस वे पौधे हैं जो अन्य पौधों पर निर्भर करते हैं भोजन के लिए, यांत्रिक अवलंब के लिए, छाया के लिए या जल के लिए। क्या हो जाएगा 92 का? यांत्रिक अवलंब के लिए, ठीक है, यांत्रिक अवलंब के लिए। तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा 92 का। 93 जल की अधिकतम मात्रा जिसकी पौधों को आवश्यकता होती है वह उसे अवशोषण निम्न के माध्यम से करते हैं। किसके माध्यम से करते हैं आपके? भ्रूणीय जोन से, बढ़त बिंदु से, दीर्घ दीर्घीकरण जोन से या जड़ों के बालों से? जड़ों के बालों से, ठीक है। तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा 93 का। नेक्स्ट है 94 हाइड्रोफाइट कहते हैं। किसे कहते हैं हाइड्रोफाइट? सामुदायिक जानवर, जलीय पौधे, पौधीय रोग या जड़ रहित पौधों को किसे कहते हैं? हाइड्रोफाइट कहते हैं। किसे? किसे? एक जलीय पौधे को, ठीक है। तो हाइड्रोफाइट, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका 95 पौधों द्वारा ली गई विकिरण ऊर्जा निम्न परिणाम देती है। क्या परिणाम देती है आपके पौधे द्वारा ली गई विकिरण ऊर्जा? जल का प्रकाश अपघटन, जल का प्रकाश अपघटन, ठीक है, ऑप्शन ए राइट आंसर है, ठीक है। 96 आपका आर्की बैक्टीरिया। आर्की बैक्टीरिया के एक समूह को उत्पादन के किस उपयोग में लाया जाता है? उत्पादन के लिए उपयोग में लाया जाता है एथेन के, मेथेन के, अम्ल के या अल्कोहल के। किसको, किसके लाया जाता है आपके आर्की बैक्टीरिया के एक समूह को? बिल्कुल 96 का जो आपके होगा मेथेन के, ठीक है, मेथेन के, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है 97 अधिकांश कीट श्वसन करते हैं त्वचा से, क्लोम से, फेफड़ों से या वातक तंत्र से। कैसे करते हैं आपके अधिकांश कीट श्वसन? 97 वातक तंत्र से, ठीक है, वातक तंत्र से करते हैं, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा 97 का ऑप्शन डी, ठीक है। 98 सेब के फल में लाली का कारण क्या है? एंथ्रोसाइनिन, लाइकोपीन, कैरोटीन या जंथोफिल। क्या है आपके सेब के फल में लाली का जो कारण होता है, लाल होता है जो, किसके कारण होता है? अच्छा क्वेश्चन है। 98 किसके कारण होता है? एंथ्रोसाइनिन के कारण, ठीक है, एंथ्रोसाइनिन के कारण सेब के फल में जो लाली का जो कारण है आपके होता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका टमाटर में लाल रंग का कारण क्या है? कैप्सेनिन, लाइकोपीन, जेंथोफिल या इनमें से कोई नहीं। किसके कारण होता है आपके टमाटर में लाल रंग?
बिल्कुल lycopene, option B right answer होगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका हंड्रेड ईस्ट, ईस्ट और मशरूम है, क्या है आपके ईस्ट और मशरूम? क्या है? फंगी है एक तरह से, ठीक है, फंगी फफूंद है आपके ईस्ट और मशरूम, ठीक है। और लास्ट क्वेश्चन है आज का, कपास का प्रमुख घटक है कौन सा आपका? कपास का प्रमुख घटक वन जीरो वन, सेलुलोज, सेलुलोज है आपके कपास का प्रमुख घटक। और ये हमारे क्वेश्चंस आज के कंप्लीट होते हैं, सिक्सटी क्वेश्चंस प्लस, ठीक है, सिक्सटी क्वेश्चंस हमने किया है Mix क्वेश्चंस का, ठीक है। तो अगर आपको क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट लगे हों तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक नहीं किया है, और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन आपको मिल जाए करें वीडियो अपलोड होने का हमारे चैनल पे। और शेयर करना आप सभी के लिए बहुत ही ज़रूरी है, शेयर जरूर करें ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को, जिससे सभी को इस बारे में जानकारी मिल सके कि यहाँ आपके लिए science की क्लासेस चल रही है, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में हम। Thank you.